नमस्कार दुस्तों क्लास एक्त महराष्टर स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चाप्टर नमबर 16 सर्फेस एरिया एंड वोल्यूम प्रैक्टिस एट 16.2 क्वेशन नमबर 4 वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको अने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें हम क्वेशन नमबर 4 दिखें क्या है find the area of the sheet required to make a cylindrical container which is open at one side and whose diameter is 28 cm तो diameter D 28 cm हमें पहले लिखना है और जो radius है वो diameter के half हो गई 28 का half मतलब 14 cm and height is 20 cm height है 20 cm यह जो height है वो है cylindrical container के लिए तो हम यहापे लिखेंगे cylindrical container तो एक container के लिए है radius और height आगे है नेक्स्ट find the approximate area of the sheet required to make a lead of height 2 cm for this container और इसी container को एक lead बनाने के लिए मतलब उसका डखकन बनाने के लिए 2 cm height का डखकन बनाना है तो डखकन के लिए कितनी sheet लगेगी sheet का मतलब जो भी sheet मतलब जो भी metal है समझो हमने लोहे का container बनाना है तो एक लोहे की पतली sheet लगेगी और जिससे की fold करने के बाद ऐसे sheet होगी उसको fold करने के बाद वो cylinder बन जाएगा तो उसका area पाइंट करना है में sheet का कि कितनी sheet जो है वो लगेगी तो पहले हम जो container है container बनाने के लिए कितनी sheet लगेगी वो पाइंट करेंगे और फिर उसके बाद जो उसका डखकन है डखकन के लिए जो sheet लगेगी उसका area पाइंट करेंगे अब दिखें डेकन कैसा है यहां पर Closed नहीं है Which is open at One side तो इसका मतलब जो भी 컨टेनर यहां पर दिया गया है वो open है यहां पर Open का मतलब यहां पर Closed नहीं है जो निचे है वहां पर Closed है मतलब यहां पर Metal है लिकिन यहां पर डगन लगाना है, तो डगन जो होगा वो बाहर से होगा, ऐसे यहां पे डगन आएगा बाहर से और डगन का भी हमें area bynd करना है lead का और container का भी cylinder का भी area bynd करना है, अब cylinder का जो area होगा cut surface area होगा plus base का area होगा cut surface area है 2 pi r e h, और base का है इन दोनों की ही addition करना है और जो sheet हमें लगेगी container बनाने के लिए वो हमें यहां पर मिल जाएगी तो हम यहां पर area of the sheet required to make the container हम यहां पर एक statement लखेंगे area of sheet required to make container container बनाने के लिए जो sheet लगेगी उसका area is equal to code surface area to pi reh plus base में circle है उसका area pi r square radius और height जो है वो यहां पर हमने लिखी है दोनों भी values तो वो यहां पर हमें substitute करना है तो 2 into pi के value हमें यहां पर नहीं दी गया है मतलब 3.14 ऐसा कुछ भी नहीं दिया गया है तो वो हमें लेना है 22 by 7 into radius radius के value 14 into height height के value 20 plus pi into r square पाइक के value 22 is 7 into radius का square तो radius है 14 का square 14 into 14 calculation करते समय हमें इन सब का multiplication पहले और बाद में इन सब का multiplication और उसके बाद जो दो numbers आएंगे उनके हमें addition करनी है तो इतना जो area होगा total वो जो container है वो container बनाने के लिए जो sheet लगेगी उसका area होगा तो 7 to the 14 22 into 2 44 44 into 88 88 into 2 160 176 88 को 2 से अगर हम multiply करते हैं तो 176 आएगा तो 176 यहां का 10 1760 प्लस अब यहां पर 77 फिर हम यहां पर इनके मुल्टिप्लाइड सेवन टूजा डिर करना है 787 से उप्लाइड करना है तो 14 से मुल्टिप्लाइड करना है 14 फूर्जा 56 के यह फाइव 56 प्लस फाइव 61 660 अब हमें इनके अडिशन करनी है तो यह होगा 6 7 त्रिटी त्रिटी त्री के रिवन वन प्लस वन टू तो तौज़न थ्रीहंड़्ड सेवनटी सिक्स स्क्वेर सेंटीमिटर का जो एरिया है इतना एरिया जिस शीट का होगा वो शीट हमें लगेगी अगर हमें ऐसा कंटेनर सिलेंड्रिकल फॉर्म में बनाना है तो अब नेक्स्ट और एक कोशन दिया गया है अब जो देखें लीड होगा इसका डखन होगा डखन भी सर्कुलर ही होगा ऐसा और यहां पर ऐसे इस फॉर्म में होगा तो यह भी एक सिलेंडर होगा वो भी उपन सिलेंडर होगा तो डखन जो होगा वो ऐसे होगा तो यह भी एक सिलेंडर होगा और यहां पर देखिए ऐसा होगा तो यह भी एक सिलेंडर होगा डखन जो कि यहां पर क्लोजड होगा लेकिन यहां से ओपन होगा क्योंकि इसको ऐसे यहां फिट करना है तो यहां ओपन होना चाहिए नीचे साइड में तो यह भी ओपन सिले हर जो हमें प्रीड बनाने के लिए चाहिए उसका एरिया अमें यहां पर मिल जाएगा टो जो रीडिे मोगी वह सेम हो यहां पर जौए 12 सेंटिमेटर पूई रिडिय की होगे लेकिन है मेल-एड़क है टक्न के do सेंटीमेटर है प्यूंटी जो बॉक्स है या कंटेनर है सिलिंडर वो नीचे तक होगा यहां पर उसका डगकन होगा ऐसे तो हमें इस का एरिया निकलना है लीड का तो हम पहले एरिया अप्दे लीड इस इकल टू अब जो लिए टू पाय आर इंटू है प्यों अब जो जो लिएक प्लस पाय और स्कुर्ण थो यहां पर टू थैस्टू कर देता है तू इंटू त्विटी ट्वाइच सेवर इंटू रीडियों कि वेलू 14 इन्टु आइड कि वेलू 2 प्लस ट्वेटीट उबाइ 7 एंटु टू स्क्वेर शुरी 14 स्क्वेर अब लुजा हमें का हमें कैल क्ल्कॉलेशन करना है جो हम नेक्स्ट पेज पे यहां पे स्वाल करेंगे पहले हमें इन सब का multiplication फिर इनका multiplication फिर addition करना है तो 7 वंजा 7, 7 तूजा 14 22 तूजा 44 इन्टू 2 तूजा 4 प्लस 7 वंजा 7, 7 तूजा 14 22 तूजा 44 multiplied by 14 अब इन दोनों का भी और इन दोनों का भी multiplication करना है तो 4-4 जा 16-1, 4-4 जा 16-1 17, 14 से 44 को divide करना है जो हमने इसे पहले oh sorry, multiply करना है multiply इसे पहले हमने किया था 616, तो इन दोनों के अगर हम addition करते हैं तो 792 cm square इतना area आता है lead का, मतलब जो भी डखन होगा, उसका area 792 cm square का होगा तो जो हमें यहाँ पर इस question में mainly क्या दिया गया है और क्या पूचा गया है, देखिए अगर cylinder open है और हमे total service refine करना है total क्यों करना है, container है एक side में open है यहाँ पर और इस container को यहाँ पर एक lead है इसका डखन है तो जो lead है, वो भी open होगा क्योंकि इसी यहाँ से हम खोल देंगे तो डखन जो है, वो ऐसे आएगा यहाँ पर इस form में और यहाँ पर और यहाँ पर ओपन होगा इदर side में और यह closed होगा क्योंकि हम यहाँ पर container को fit करेंगे तो यह closed हो जाएगा fit करने के बाद तो यह होगा डिबा और नीचे का जो container है वो भी open होगा एक side में तो code service area plus circle का area base में circle होता है तो जो sheet लगेगी container को form करने के लिए वो हमें मिल जाएगी उसका area मिल जाएगा तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों आगे का जो वीडियो होगा उसमें हम practice it 16.3 के questions solve करेंगे जिसमें हम volume of the cylinder pi r square h का जो formula है volume of the cylinder का वो use करके हम questions solve करेंगे तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वाच करने के लिए